हेलो गाइस, मैं ईशान हुसैन और आप देख रहे हैं medishan medicos. आज हम रिव्यू करेंगे पोविसाइडल ऑइंटमेंट का। यह ऑइंटमेंट क्या होता है, इसको किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए और किन लोगों को इसका यूज़ नहीं करना चाहिए, कौन-कौन सी बीमारियों में इसका इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे Subscribe-- ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें, जिससे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको हमेशा मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं पोविसाइडल ऑइंटमेंट होता क्या है। दोस्तों, एक ब्रांड नेम है, इसमें जो कंटेंट होता है, इसमें कंपोजिशन जो होता है वो povidone iodine होता है। दोस्तों, ये क्रीम है जो अप्लाई की जाती है वुंड्स पे, यानी कि घाव पे, जहाँ पे चोट लग जाती है, और ये 20 ग्राम की क्वांटिटी में आती है। दोस्तों, ये एक ब्रांड नेम है पोविसाइडल ऑइंटमेंट। इसके अलावा ये और भी कई ब्रांड नेम से आसानी से मिल जाएगी, जैसे सिप्लाडीन आती है, बीटाडीन आती है, तो ये ब्रांड नेम है। और जेनरिक क्रीम भी आपको मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। इसको कैडिला के द्वारा बनाया जाता है और इसकी कीमत लगभग पचास रुपये तक होती है। दोस्तों, आप इसमें कंपोजिशन देख सकते हैं। इसमें povidone iodine पाँच परसेंट वेट बाय वेट होता है। ये वाटर सॉल्युबल ऑइंटमेंट होता है। दोस्तों, ये एक टॉपिकल माइक्रोबिसाइडल इफेक्टिव होता है जो बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम करता है। पोविसाइडल ऑइंटमेंट एक बहुउपयोगी एंटीसेप्टिक है जिसे इन्फेक्शन को रोकने के लिए और इलाज करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये ऑइंटमेंट इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरियाज को मारता है और उनके विकास को रोकता है, जिससे खरोंच, कट और घाव या त्वचा में किसी भी तरह की चोट लग गई है उसमें इन्फेक्शन होने से रोकता है। इसके अलावा कुछ लोगों को फोड़े फुंसी हो जाते हैं, उसमें पस बन जाता है, तो डॉक्टर के द्वारा ऑपरेट करके उस पस को निकाल दिया जाता है। उसके बाद इन्फेक्शन को रोकने के लिए इस ऑइंटमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। और भी कई तरह के इन्फेक्शन को रोकने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, जैसे कि नाक में फुंसी हो जाती है जिसको फुरुंकल्स बोलते हैं, या फिर चेहरे पर फुंसी हो गई है, या फिर बाल तोड़ हो गए हैं, बाल तोड़ को ठीक करने के लिए इस ऑइंटमेंट का यूज़ किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया जिसमें चोटें आ गई हैं, खरोच लग गई है, या फिर वहाँ पर घाव हो गया है, तो उसको ठीक करने के लिए भी एंटीबायोटिक्स treatment के साथ इस ऑइंटमेंट को दिया जाता है। तो अब जान लेते हैं इसको कैसे अप्लाई करना चाहिए, इसको लगाने का सही तरीका क्या है। दोस्तों, सबसे पहली बात, जहाँ पर घाव है, जहाँ पर इफेक्टेड एरिया है, उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए। साफ़ करने के बाद ही इसको टॉपिकल यूज़ किया जाता है, यानी कि बाहरी उपयोग के लिए ही होता है, इसको इंटरनल यूज़ नहीं किया जाता है, जैसे कि मुंह में, आँख में, नाक के अंदर इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है। जो बाहरी चोटें लग जाती हैं बॉडी में, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। इस ऑइंटमेंट को दिन में दो बार तक इस्तेमाल किया जा सकता है और घाव की अच्छी तरह से डेली सफाई करनी चाहिए, उसके बाद ही इसको अप्लाई करना चाहिए। कैसा भी घाव हो, एक हफ्ते के अंदर धीरे-धीरे इसको लगाने से ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा povidone iodine ointment क्या होता है, इसके क्या यूजेस होते हैं, इसको किस तरह से लगाना चाहिए। अगर आप किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, किसी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं।